So hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे surinam कंट्रीज़ के बारे में, because India में 72 सेकेंड मतलब बहत्तरवां गणतंत्र दिवस जिसको republic day बोलते हैं वो सेलिब्रेट किया जाता है, किया जा रहा है। तो उसी के, उसी की, उसी डेज पर इंडिया हर साल किसी ना किसी कंट्री से एक गेस्ट को एज ए चीफ गेस्ट बुलाता है। सो इस साल जो republic day के जो चीफ गेस्ट थे वो थे यूके के prime minister Boris Johnson. But वहाँ पर जो यूके का जो नया कोविड नाइन्टीन का जो नया स्ट्रेन आया तो उस वजह से उन्होंने अपनी जो विजिट है वो कैंसिल कर दिया। सो इस वजह से इंडिया ने उनके जगह पर ये surinam के प्रेसिडेंट जो चंद्रिका प्रसाद हैं उनको बुलाया। सो इस इलेक्शन में हम देखेंगे इंडिया, मतलब इसमें देखेंगे इंडिया और surinam कंट्रीज़ के बीच में जो रिलेशन है प्लस इनके बारे में जानेंगे इस लेक्चर में। सो पहले तो देखते हैं surinam कंट्रीज़ को इंडिया के रेस्पेक्ट में क्या, कहाँ पर वो लोकेट करता है। सो ये इंडिया जो भारत जो कि एशिया में है, तो इंडिया के जब हम वेस्ट में जाएंगे तो नॉर्थ अटलांटिक सी को क्रॉस करते हुए ये साउथ अमेरिका में surinam कंट्री आएगा। तो साउथ अमेरिका का जो कॉन्टिनेंट है वहाँ पर नॉर्थ में surinam कंट्री आएगा। तो अगर इंडिया के वेस्ट में जाएंगे तो अफ्रीका कॉन्टिनेंट को क्रॉस करते हुए, अगर हम इंडिया के ईस्ट में जाएंगे तो ईस्ट में जापान से क्रॉस करते नॉर्थ पैसिफिक सी को, मतलब पैसिफिक सी को क्रॉस करते हुए जाएंगे तो भी यहाँ से जाएंगे। तो दोनों तरफ से जा सकते हैं, ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ वेस्ट से ही जाएंगे। तो बाय एयर जाएंगे तो अफ्रीका कॉन्टिनेंट से क्रॉस करते हुए जो साउथ कॉन्टिनेंट, साउथ अमेरिका जो है, तो साउथ अमेरिका के नॉर्थ में surinam कंट्रीज है जो कि लैंडलॉक कंट्री नहीं है, because इसको सी का पूरा पूरा एक्सेस है। तो ये याद रखना। सो surinam कंट्री एक लैंडलॉक कंट्री नहीं है, उसको सी का एक्सेस है। सो ये साउथ साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में है। सो एक होता है नॉर्थ अमेरिका, दूसरा होता है साउथ अमेरिका। नॉर्थ अमेरिका कौन कौन होते हैं? कनाडा, यूएसए और मैक्सिको, ये तीन कंट्री नॉर्थ अमेरिका में, बाकी ये country South America America continent में होते हैं, जो कि surinam कंट्री भी इसमें है। तो इस चीज़ को आप याद रखना। सो, तो ऐसे इसमें ये आर्टिकल हैं। तो जैसे कि मैंने बताया बोरिस जॉनसन जो कि यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं, वहाँ पर उन्होंने republic day की जो विजिट है वो कैंसिल कर दी, because UK में कोविड नाइन्टीन का नया स्ट्रेन वहाँ मिला है। तो उस वजह से यूके में जो कोविड के जो केसेज हैं वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं उस टाइम। तो इसी चीज़ के देखते वजह से वहाँ पर इस, इसी चीज़ को देखते हुए तो वर्ल्ड में जितनी भी कंट्रीज हैं, मतलब वर्ल्ड में जो कंट्रीज़ हैं, उन्होंने जो यूके की तरफ जो फ्लाइट जा रही थी या यूके से जो फ्लाइट आ रही थी तो वो तो सारी कैंसिल कर दी। इनमें से इंडिया भी था, तो इंडिया ने भी काफ़ी सारी फ्लाइट्स को कैंसिल किया। तो इसी चीज़ को देखते हुए यूके के प्राइम मिनिस्टर ने इंडिया की जो विजिट थी, जो चीफ गेस्ट थे, उसको कैंसिल कर दिया। तो इसी चीज़ को देखते हुए इंडिया ने जो चंद्रिका प्रसाद संतोखी हैं, जो कि surinam के प्रेसिडेंट हैं, उनको एज ए चीफ गेस्ट के रूप पर उनको न्योता दिया। तो वो अगले चीफ गेस्ट होंगे हमारे republic day पर। तो इस चीज़ को आप याद रखना, ये दो न्यूज़ आर्टिकल के कटआउट है, ये द हिंदू का, ये न्यूज़ इंडिया का, तो इस चीज़ को याद रखना। और आप UPSC Library को टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं। So republic day, so republic day जो इंडिया में सेलिब्रेट करते हैं वो ये अभी जो republic day है वो होगा सेवेंटी सेकेंड republic day होगा, जो कि 26 जनवरी 2021 को सेलिब्रेट किया जाएगा। सो, इस दिन क्या होता है एक्चुअली, ये जो 26 जनवरी 1950 को जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है वो इफेक्ट में आया था। इसी चीज़ को, इसी वजह से उस दिन को जो 26 जनवरी है, 26 जनवरी है, उसी को 26 जनवरी बोलते हैं और एज ए republic day की तरह उसको सेलिब्रेट करते हैं। So as a specially student to in concert with the anniversary of the Purna Swaraj Diwas. So जो ये जो डे होता है वो पूर्ण स्वराज दिवस की एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करते हैं, because जो 26 जनवरी 1930 को जब आप हिस्ट्री पढ़ेंगे मॉडर्न हिस्ट्री में तो पता चलेगा, तो वहाँ उस दिन को जो उन्नीस तीस मतलब छब्बीस जनवरी 1930 को पूर्ण स्वराज दिवस घोषित किया गया था, उसको डिक्लेयर किया गया था एज मांगे पूर्ण स्वराज दिवस और the day the nation, तो और द डे द नेशन, इस चीज़ को याद रखना। तो इसकी वजह से मतलब इसका मीन्स है कि complete freedom from its coloniser by the Congress. So उस दिन हमें कंप्लीट फ्रीडम मिली थी अपने इंडिया को as a republic of India घोषित किया गया था। तो इस चीज़ ऐसे याद रखना। सो, इसमें जो member of the drafting committee जो थी उन्होंने फेल्ट उन्होंने किया कि जो बर्थ ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है should be observe and on day that held some significance in their fight for independence. तो उन्होंने बोला कि जो मतलब जो ड्राफ्टिंग कमेटी उन्होंने बोला कि जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो बर्थ है वो अलग डे में मतलब अलग डे में सेलिब्रेट करना चाहिए, जैसे कि 15 अगस्त जो है वो हमारा फ्रीडम इंडिपेंडेंस डे की है, और जो 26 जनवरी है वो republic day है, तो अलग अलग दिन पर उनको सेलिब्रेट किया है। सो जो चंद्री जो चंद्रिका प्रसाद जो संतोखी हैं वो इंडियन ओरिजिन प्रेसिडेंट हैं, और साउथ अमेरिका के जो साउथ अमेरिका जो वो है कॉन्टिनेंट है उसमें जो surinam कंट्री उसके, इसी वजह से उनको एज ए चीफ गेस्ट 26 जनवरी को उनको बुलाया जा रहा है। देन इनिशियली देखें तो इंडिया पहले तो वैसे मैंने बताया इंडिया पहले ब्रिटिश की प्राइम मिनिस्टर या United Kingdom prime minister Boris Johnson को बुलाया था, बट वहाँ पर कोविड के केसेस ज़्यादा होने की वजह से तो जो जॉनसन जो हैं बोरिस जॉनसन, उन्होंने टेलीफोन पर जो नरेंद्र मोदी से बात करते हुए जो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने रिग्रेट फील रिग्रेट किया और बोला कि मैं इस पर नहीं आ पाऊँगा। सो इसी चीज़ को देखते हुए न्यू दिल्ली जो इंडिया ने take part in India Republic Day celebration, तो चीफ गेस्ट उन्होंने मना कर due to the mounting COVID nineteen cases at home. So ये है, तो इसी वजह से surinam के प्रेसिडेंट को उन्होंने इंडिया ने बुलाया। सो, इसके अलावा शेकन बाय द न्यूज, जैसे ये कटआउट है तो इसमें बताया गया कि यूके में जो कोविड के जो केसेस आ रहे थे वो काफ़ी ज़्यादा आने लगे थे due to the new new strain, new COVID nineteen strain. So new virus strain would shuts the door on the UK. So because UK से जितने जाने वाली सारी फ्लाइट वो क्लोज हो गई थी, यूके की तरफ जो आ रही थी फ्लाइट वो भी कैंसिल हो गई थी। इसी चीज़ को देखते हुए उन्होंने बोला कि ये अभी सही समय नहीं है जाने का।
सो, इसके अलावा इसके अलावा जो इंडिया, पोलैंड, स्पेन, स्विट्जरलैंड बाकी जो कंट्री इन्होंने जो ब्रिटेन की तरफ जो फ्लाइट थी उनको कैंसिल कर दिया। सो बिकॉज इसमें जो जो न्यू कोविड नाइन्टीन जो स्ट्रेन है उसमें ये था कि जो उसका जो ट्रांसमिशन ट्रांसमिशन जो था वो सेवन वो जो जो कोविड नाइन्टीन है उससे सत्तर परसेंट ज़्यादा था। But hand भी आइडेंटिफाई द कंट्री जो इस कंट्री में जो यूके में जो पाया गया था, इसी चीज़ को देखते हुए। इसके अलावा सऊदी अरेबिया, कुवैत, ओमान, इन्होंने भी उन कंट्री ने भी अपने बॉर्डर्स कम्प्लीटली ब्लॉक कर दिए यूके के लिए, जहाँ से जो फ्लाइट आने जाने। तो इसी इसमें ये बताया गया है। सो, यहाँ पर surinam कंट्रीज़ के बारे में देखें तो surinam कंट्री जो कि एक स्मॉल कंट्री है north eastern coast of South America continent. So South America continent में नॉर्थ ईस्टर्न कोस्ट में आते हैं, मतलब नॉर्थ ईस्ट में ये साउथ surinam कंट्री देखने को मिलेगी, जो कि कल्चरली एक कैरेबियन कंट्री है। बेशक वो मतलब इसमें ये है कि बेशक वो साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट में, बट कल्चरली वो एक कैरेबियन कंट्रीज है। ऑल्सो वो एक मेंबर है कैरेबियन कम्युनिटी का, जिसको कैरेबियन कम्युनिटी बोलते हैं, इसे इसका भी वो मेंबर है। तो इस चीज़ को भी याद रखना। डायरेक्टली क्वेश्चन में स्टेटमेंट के फॉर्म में भी पूछा जा सकता है कि surinam जो कंट्री है वो साउथ अमेरिका का तो पार्ट है, बट वो कैरेबियन कम्युनिटी का भी मेंबर है। तो ऐसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके अलावा Suriname is the only sovereign and nation outside the Europe. मतलब surinam surinam कंट्री जो एक सी ओनली सोवरेन कंट्री है जो कि आउट यूरोप के आउटसाइड भी है, वेयर और जहाँ पर बिकॉज इसमें एक मेन पॉइंट यही कि इसमें जो डच लैंग्वेज है वो वहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है, और वहाँ पर वो सभी जगह यहाँ पर ये यूज यूज़ की जाती है, लाइक गवर्नमेंट में, बिजनेस, मीडिया, एजुकेशन सभी में ये डच लैंग्वेज को वहाँ पर यूज़ करते हैं। तो इस चीज़ को आप याद रखना। देन इसमें देखें तो surinam कंट्रीज़ के बारे में देखें तो वहाँ पर जो इथनिसिटी देखा जाए, इतने ग्रुप देखा जाए तो वहाँ पर पूरे हंड्रेड परसेंट पॉपुलेशन में पॉपुलेशन में सत्ताईस परसेंट तो इंडियन ओरिजिन के ही लोग देखने को मिलेंगे, मतलब वहाँ पर इंडियन पॉपुलेशन देखने को मिलेंगे। देन उसके बाद twenty one percent maroon Bosnian population देखने को मिलेंगे। तो यहाँ से देखा, यहाँ से पता चलेगा, देखा जाएगा कि वहाँ की जो पॉपुलेशन जो डाइवर्सिटी है वो काफ़ी ज़्यादा है, one of the among diversity ऐसा बोला जाता है surinam कंट्रीज़ के बारे में। और रिलीजन के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो वहाँ पर फोर्टी एट परसेंट लोग क्रिश्चियन रिलीजन को फॉलो करते हैं और बाईस परसेंट लोग हिंदू रिलीजन को फॉलो करते हैं और तेरह परसेंट लोग मुस्लिम रिलीजन को फॉलो करते हैं। तो इससे भी देखा जाता है कि वहाँ पर कितनी ज़्यादा डाइवर्सिटी है। तो इसी चीज़ को देखते हुए वहाँ surinam को one of the among diversity countries बोला जाता है। सो यहाँ से पता चलेगा। देन बाकी अगर उसी surinam की कंट्रीज की कैपिटल देखा जाए तो पैरामारिबो जो कि इसकी कैपिटल है, और surinam की पॉपुलेशन कितनी है, पाँच लाख पचहत्तर हज़ार नौ सौ नब्बे उसकी पॉपुलेशन है। और जीडीपी की देखा जाए तो उसकी जीडीपी अप्रोक्स देखा जाए नाइन बिलियन डॉलर है, ये टोटल उसकी जीडीपी है।
जो काफ़ी कम है, बिकॉज वो कंट्री काफ़ी छोटा और पॉपुलेशन के हिसाब से देखा तो उसकी जीडीपी इतनी काफ़ी ठीक है। बेशक ही हमारी जो स्टेट लाइक गुजरात, यूपी, ये इनसे काफ़ी कम हो, बट एज ए पॉपुलेशन के हिसाब से देखा जाए तो ये जीडीपी ठीक है। और इस कंट्री की पर कैपिटा इनकम पंद्रह हज़ार आठ सौ पैंतालीस डॉलर है। तो अब पर कैपिटा इनकम इंडिया की पर कैपिटा पर कैपिटा इनकम से काफ़ी बेटर है। और इसके अलावा जब इंडिया में प्रवासी भारतीय दिवस सेलिब्रेट किया जा रहा था सेलिब्रेट किया जा रहा था, उसमें भी जो इंडियन ओरिजिन के प्रेसिडेंट, जिनके प्रेसिडेंट, उन्होंने बोला था कि कि readiness the first step. उन्होंने बोला कि था कि वो अपनी कंट्रीज में इंडियंस को as a visa permit free उनको विजिटर की तरह अलाउ करेंगे surinam कंट्री में। सो surinam, और उसके अलावा उन्होंने बोला कि Suriname is a prepare to take a first step to doing so by ending visa permits. मतलब जो वीज़ा परमिट की जो होती थी रिक्वायरमेंट उसको ख़त्म करेंगे फॉर द जो भी इंडिया से जाने वाले, जो आने वाले जो विजिटर हैं जो surinam की तरफ जा रहे हैं, तो मतलब वहाँ से वीज़ा की जो प्रॉब्लम जो आती थी उसको पूरा ख़त्म कर देंगे, ऐसा उन्होंने बोला कि प्रवासी भारतीय दिवस के सेलिब्रेशन पर। देन इसके अलावा also elaborating on the historical links भी, हिस्टोरिकल लिंक्स के बारे में बोलते हुए उन्होंने बोला कि जो ये जो दो कंट्रीज़ हैं जो इंडिया और surinam है, वो उनका जो डायस्पोरा है वो एक इंडिया का पार्ट हो, सॉफ्ट इंडिया की जो सॉफ्ट पावर है उसका एक पार्ट है। इसके अलावा India also part of Suriname soft power, मतलब दोनों एक दूसरे के सॉफ्ट पावर के बारे में बोल रहे हैं। देन इसके अलावा large number of Indian workers were taken to Suriname to work as a indenture labour in nineteen century. मतलब जब कॉलोनियल पावर जब थी तो काफ़ी ज़्यादा नम, लार्ज नंबर में इंडियन लेबर को surinam कंट्री में ले जाया गया। इसी वजह से वहाँ पर surinam में इंडियंस की जो संख्या है, जो उनकी जो पॉपुलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा है। सो, इसमें वो बोलते हैं कि I also feel pride in being a Indian heritage. वो बोलते हैं कि मुझे फील मतलब प्राइड है कि मैं एज इंडियन इंडियन हेरिटेज का पार्ट हूँ। ऑल्सो ये heritage and culture which passed on my by my parents and grandparents, because इनके जो पेरेंट्स और ग्रैंड पेरेंट्स थे वो इंडिया से बिलोंग करते थे। Who one forty eight year ago started his adventure from journey Bihar and Uttar Pradesh. So इनका लिंक बिहार उत्तर प्रदेश है, सो इस चीज़ को भी याद रखना। Also from Kolkata in search of their dreams for better life in Suriname. So इन्होंने ये अपना अपने पास के बारे में ऐसा बताया। इसके अलावा इंडिया और surinam के बारे में देखें तो इंडिया surinam के मतलब इसमें अगर उनके बायलैटरल रिलेशन और प्लस स्टेट के बारे में देखें इंडिया और surinam के बीच में, तो इंडिया surinam के जो डिप्लोमेटिक रिलेशन जब स्टेब्लिश वो स्टेब्लिश हुए थे 1976 में, इंडिया surinam के जो डिप्लोमेटिक रिलेशन है वो स्टेब्लिश हुए थे 1976 में। सो इसके बाद ही इंडिया ने पैरे पैरामारिबो जो कि surinam की सुरीनेम की जो कैपिटल है वहाँ पर इंडिया ने अपनी एम्बेसी ओपन करी 1977 में। इस, इसके बाद ही 2000 में सुरीनेम ने अपनी एम्बेसी ओपन करी न्यू दिल्ली में। वो दो हज़ार काफ़ी लेट उसने अपनी एम्बेसी ओपन करी। देन इसके बाद सुरीनेम जो है also an honour as a council as a Bangla, मतलब surinam की जो एम्बेसी न्यू दिल्ली में, उसके अलावा काउंसिल भी है, वो है बेंगलोर में। इस चीज़ को यार मतलब अगर किसी कंट्रीज़ में एक कैपिटल में जो एम्बेसी जो चीज़ अपनी दूसरी कैपिटल मतलब इस काउंसिल का मतलब ये है, अगर कोई कंट्री एक कैप, दूसरी कंट्री की कैपिटल में कोई अपनी चीज़ इस्टेब्लिश करते तो उसको बोलते हैं एम्बेसी, जहाँ से उसके डिप्लोमेटिक रिलेशन स्टार्ट हो। बट उसके अलावा किसी और सिटीज़ में वो अपनी एम्बेसी लाइक कोई बिल्डिंग या इंस्टीट्यूशन वहाँ पर इस्टेब्लिश करते हैं तो उसको बोलते हैं काउंसिल। सो मतलब वर्क बिल्कुल सेम एज एम्बेसी की तरह होता है, बस उसको काउंसिल बोला जाता है। तो इस चीज़ को आप याद रखना, उसको काउंसिल बोलते हैं। Then इसके अलावा उन्नीस सौ अठानवे के बाद Suriname हैज़ सपोर्टेड, मतलब उन्नीस सौ अठानवे के बाद Suriname इंडिया की जो, इंडिया का जो कैंडिडेचर कैंडिडेचर है, जो परमानेंट सीट का यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, उसको भी सपोर्ट करता है Suriname. तो ये भी Suriname उसका पार्ट है। Then इसके बाद Suriname की जो प्रेसिडेंट है आर आर वेनिटान वेनिटियान, जो उन्होंने इंडिया को विजिट किया था कब, 2003 में, तो उन्होंने ए पी जे अब्दुल कलाम जो इंडिया के इंडिया के जो प्रेसिडेंट थे और जो अटल बिहारी वाजपेयी उस टाइम इंडिया के प्राइम मिनिस्टर, उनसे मुलाकात की। एंड इसके अलावा two countries sign agreement on cooperation in agriculture, establishment of culture exchange programme. Also India ने इसके अलावा इंडिया ने मतलब इन दोनों कंट्री ने पहले तो उन्होंने साइन किए कोऑपरेशन एग्रीकल्चर में प्लस कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम में। Then इसके अलावा इंडिया ने Suriname कंट्री को 10 मिलियन का लाइन ऑफ क्रेडिट प्रोवाइड किया। सो ये इंडिया की एक हेल्प, एक, एक मतलब इकोनॉमिक हेल्प होगी Suriname के लिए। Then इसके अलावा अगर इन दोनों कंट्री का बायलैटरल ट्रेड देखा जाए तो ज़्यादा बड़ा नहीं। सो अकॉर्डिंग 2014-15 के डेटा के हिसाब से देखा जाए तो इंडिया Suriname के बीच में जो बायलैटरल ट्रेड है वो सिर्फ 228 मिलियन डॉलर है, जो एक Suriname कंट्रीज़ के रेसिपेक्ट में काफ़ी ठीक है, बट इसको इंडिया और ज़्यादा इंक्रीज़ करना चाहता है। सो इसके इसमें अगर इंडिया और Suriname के बीच में ट्रेड देखा जाए तो इसमें मेन कमोडिटी होती हैं boiler, machinery, iron, steel, electrical machinery, equipment, sound recorder, pharmaceutical products, textile, vehicles, coffee, tea, spice, rubber, paper, ये सब चीज़ें इंडिया Suriname को एक्सपोर्ट करता है। और ऐसी सब कुछ सेम थिंग Suriname इंडिया को एक्सपोर्ट करता है। तो इस चीज़ को भी आप याद रखना। Then इसके अलावा मार्च 2015 में देखा जाए, मतलब मार्च 2015 में इंडिया ने तीन एच एल चेतक जो हेलीकॉप्टर हैं वो Suriname मिलिट्री को प्रोवाइड किए थे, मतलब ट्रांसफ़र किए थे, जो कि उनकी कीमत कितनी थी, तेरह पॉइंट पाँच मिलियन डॉलर थी। सो ये मतलब ये मिलिट्री हेल्प थी इंडिया की तरफ से Suriname कंट्री को एक तीन एच एल चेतक हेलीकॉप्टर Suriname मिलिट्री को ट्रांसफ़र किए थे। तो इस पॉइंट को भी आप याद रखना। Then इसके बाद जो इंडियन कल्चर मतलब जो साइन जो मतलब उसमें जो कल्चर एक्सचेंज प्रोग्राम में जो साइन हुए थे जो एग्रीमेंट, तो उनमें से ये है कि इंडियन कल्चर सेंटर वहाँ पर स्टेब्लिश किए गए surinam में 1978 में। देन इसके अलावा centre provides training in Hindi, Kathak, yoga and Indian classical music. मतलब जो कल्चर सेंटर तो वहाँ पर surinam में स्टेब्लिश किए, तो वो जो जो कल्चर सेंटर ट्रेनिंग थी, वो सेंटर थे वो हिंदी, कथक और योगा एंड और, और इसके अलावा इंडियन म्यूजिक क्लासिक म्यूजिक उसकी ट्रेनिंग प्रोवाइड करते थे। सो ये जो सेंटर थे वो 1978 में इस्टेब्लिश किए गए थे। और जो वो मीटिंग जो जो प्रेसिडेंट की थी वो 2000 के आसपास हुई थी, बिकॉज वहाँ पर एपीजे और अटल बिहारी वाजपेयी थे। तो इस चीज़ को भी याद रखना। सो एज ऑफ दिसंबर 2016 में देखा जाए there are approximately 80 voluntary Hindi school in country. So वहाँ पर 2016 के डेटा के हिसाब से वहाँ पर 80 वॉलेंटरी हिंदी स्कूल हैं उस कंट्री surinam कंट्री में। देन इसके अलावा कल्चरली और देखा जाए तो एक बैठक गाना है, एक फॉर्म है वहाँ की म्यूजिक म्यूजिक फॉर्म है जिसका नाम है बैठक गाना। तो वो ओरिजिनेट हुई थी इंडो surinam कम्युनिटी की तरफ से। सो ये जो एक बैठक है वो एक सोशल गैदरिंग है जो कि एक भोजपुरी फोल्क सॉन्ग है उसका मिक्सचर है, और वहाँ की जो कैरेबियन है वहाँ का, वहाँ का मिक्सचर है। सो भोजपुरी बने कैरेबियन इन्फ्लुएंस को मिला के जो एक सोशल गैदरिंग जो ये म्यूजिक फॉर्म आई उसको बोलते हैं बैठक गाना। तो इस चीज़ को भी याद रखना वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से। सो आज के लेक्चर में बस इतना भी इतना ही। And please subscribe the UPSC library and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद।